Hello students, how are you? Hope you all are fine and fit at home. आज हम आपकी हिंदी की पाठ्यपुस्तक के पाठ तीन इंद्रधनुष और बूंदे में सोचो और बताओ भाग पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप जानते ही हैं, इस कहानी में सूरज और बूंदों ने मिलकर घमंडी इंद्रधनुष के घमंड को तोड़ा था। जरा सोचें कि अगले दिन जब इंद्रधनुष निकला होगा तो उसने क्या सोचा होगा? क्या अभी भी वह अपनी सुंदरता पे उतना ही घमंड कर रहा होगा? क्या अभी भी वो दूसरों को छोटा या कम समझ रहा होगा और खुद को बड़ा? आपको क्या लगता है, क्या हुआ होगा? दूसरा भाग देखते हैं। बारिश के दौरान और बाद में आसपास के वातावरण में क्या अंतर आता है? क्या आपको बारिश पसंद है? मुझे तो बहुत ज़्यादा। बारिश के दौरान हर जगह पानी की बूंदें बरसती रहती हैं। बच्चे और लोग भीगने लगते हैं। बच्चे तो कुछ जानबूझकर भी भीगते हैं, है ना? बच्चे कागज़ की नाव भी बनाते हैं और लोग अक्सर बारिश से बचने के लिए छाता लेकर बाहर निकलते हैं और घर पर माँ गर्मा गर्म चाय और पकोड़े भी बनाती है। और बारिश के बाद आसमान बिल्कुल साफ दिखता है और बारिश की वजह से हर और कीचड़ भी हो जाता है और छोटे छोटे जो गड्ढे हैं वो पानी से भर जाते हैं। हर तरफ हरियाली होती है क्योंकि पत्तों पर जमी धूल और मिट्टी तो उतर जाती है और पत्तों से धीरे धीरे पानी टपकता रहता है। तो दोनों ही समय बहुत अच्छे लगते हैं। आप भी सोचो और बताओ में दिए इन दोनों बिंदुओं पर विचार कीजिए और बताइए कि आप क्या सोचते हैं और उसे बताने के लिए दो प्यारी प्यारी सी वीडियोस बनाएं और मुझे भेजें।